हम 100 प्रतिशत विद्यार्थियों के साथ सहमत है कि जब Jharkhand Bihar बिहारियों के लिए है तो Jharkhand झारखंडियों के लिए क्यों नहीं। और इसी के लिए 1932 भी हम लोगों ने ये करने का काम किया था।
Jharkhand में 60-40 niyojanniti नाय चलतों के नारे के साथ Jharkhand के अभ्यर्थी पिछले चार महीनों से अपनी आवाज़ को उठा रहे हैं। दरअसल राज्य सरकार की ओर से बनाई गई niyojanniti 2021 को Jharkhand हाईकोर्ट ने असंवैधानिक करार देते हुए निरस्त कर दिया था, जिसके बाद Jharkhand के तमाम अभ्यर्थी सिर्फ यही सवाल सरकार से पूछते हुए नजर आ रहे हैं कि आखिर नई niyojanniti को लेकर सरकार चीज़ें कब स्पष्ट करेगी। इसी मसले पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मांडर विधायक shilpi neha तिर्की। हम इन्हीं से बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि 16 दिसंबर 2022 को Jharkhand हाईकोर्ट ने राज्य सरकार की ओर से बनाई गई niyojanniti 2021 को निरस्त कर दिया था। तब से ही Jharkhand के अभ्यर्थी सिर्फ यही सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर कब नई niyojanniti को लेकर सरकार पहल करेगी।
देखिए, niyojanniti एक बहुत पेचीदा मामला है Jharkhand में, क्योंकि यहाँ पे जो स्थानीय नीति है जिसको, जो एक से, एक तरीके से जन, जन भावना रही है पूरे Jharkhand के लोगों के लिए 1932, उसी को स्थानीय नीति का एक बेस मान के आगे बढ़ना चाह रही थी सरकार, क्योंकि जेएमएम, कांग्रेस, आरजेडी की जो हमारी महागठबंधन की सरकार है, हमारे मैनिफेस्टो में हमेशा से था कि 1932 ही हमारा स्थानीय और niyojanniti के लिए एक रूट रहेगा। और इस चीज़ को हम लोगों ने किया भी, विधानसभा से भी पारित किया, सर्वदलीय बैठक में हम लोगों ने गवर्नर से भी मिलके इसको एक कन्विंस करने का कोशिश किया उन्हें, मगर कहीं ना कहीं इसे गवर्नर से भी वापस लौटा दिया गया। और जो हमेशा से बात रहती है कि नाइन्थ शेड्यूल में डालने की बात, आप देखेंगे तमिलनाडु में भी ये हुआ था, वहाँ पे भी रिजर्वेशन सभी स्टेट्स में से कंपेयर्ड सबसे अधिक है वहाँ पे तमिलनाडु में। और ये भी केंद्र सरकार और राज्य सरकार के जो एक कोऑर्डिनेशन है उसी के कारण हो पाया था। तो भाजपा के कई सारे यहाँ पे मेंबर्स हैं जो लगभग आपके लोकसभा में हैं, तो वो एक प्रयास कर सकते थे, मगर जैसे कि हम लोग ने देखा भी था कि गवर्नर हाउस में जब हमारा सर्वदलीय बैठक रखा गया तो भाजपा की तरफ से एक भी लोग शामिल नहीं हुए। तो ये सभी एक पॉलिटिकल रूप से इसे गिराने का भी काम किया गया है 1932 को। मगर ये सरकार जब बनी है तो हम लोग परस्यू करते रहेंगे 1932 को, और आने वाले समय में हम पूरा प्रयासरत रहेंगे कि किस तरह से सर्वे सेटलमेंट को का ईयर को मानते हुए हम niyojanniti या स्थानीय नीति बनाएँ।
Jharkhand को अलग राज्य बने 22 साल से भी अधिक होने वाले हैं, लेकिन Jharkhand के अभ्यर्थी अभी भी रोजगार की तलाश में बाहर पलायन कर रहे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि सरकार आती है जाती है, लेकिन हम लोग उसका खामियाजा भुगतते हैं। बीजेपी कहती है कि सरकार, अभी वाली सरकार काम नहीं कर रही है, और वर्तमान की सरकार कहती है कि बीजेपी ने ऐसा ऐसा आ, काम किया है कि अब हम लोगों को सुधारने में ही समय लग रहा है। तो आपको लगता है कि अभ्यर्थी इस तमाम चीज़ों में फंस जा रहे हैं?
आप सही बोल रहे हैं, 22 साल के बाद भी Jharkhand का ये दुर्दशा है। तो देखिए उसमें तो आपको देखना ही पड़ेगा कि 16 साल एनडीए का सरकार था, इतना समय उनके हाथ में था, उन्होंने क्या किया, चाहे वो niyojanniti को लेके हो या स्थानीय नीति को लेके हो, कभी नहीं, क-, उन्होंने कभी कोई इच्छा नहीं दिखाया कि जनभावना के अनुसार यहाँ पे अनुरूप काम करे। अब हमारी सरकार है तो जो, अ, पिछले वर्षों में जो भी हुआ है उसको अंडू करके सही चीज़ को भी करना इतना आसान नहीं रहेगा, मगर आप देखेंगे कि हमारी सरकार लगातार प्रयासरत है, चाहे वो अभी, अ, नियोजन, अ, जो हम लोगों ने नियोजन का वर्ष घोषित किया है उसको, अ, एक तरीके से अंजाम देने का काम हो, या, अ, बहुत सारे जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनको भी अब, अब एक तरीके से उनका भी क्वालिटी इम्प्रूव करने का हम काम कर रहे हैं। 75% जो है स्थानीय लोगों को, यहाँ के लोगों को, अ, नौकरी दिया जाए, एक पोर्टल से जो, अ, श्रम पोर्टल बना है उसी पोर्टल से उनको सिलेक्शन करके ये किया जाए, वो सभी चीज़ हम लोग करने का कोशिश कर रहे हैं। मगर इतना आसान नहीं होने वाला है कि 15 साल का या 16 साल का जो, अ, यहाँ पे एक तरीके से शोषण किया गया है लोगों को, उसको अंडू इतना आसान से किया जा सके, ये प-, संभव नहीं है।
इस बीच जेएसएससी की ओर से 10 परीक्षाओं का कैलेंडर भी जारी कर दिया गया है, लेकिन राज्य में niyojanniti ही स्पष्ट नहीं है। अभ्यर्थियों का कहना है कि क्या इसमें भी 60-40% का आगे जाके फंसने वाला है, क्योंकि 40% ओपन फॉर ऑल है और अभ्यर्थी नहीं चाहते हैं कि बाहरी लोगों की एंट्री Jharkhand में हो, क्योंकि अभ्यर्थियों का पहले से ही कहना है कि जब Bihar बिहारियों के लिए हो सकता है, गुजरात गुजरातियों के लिए हो सकता है, तो Jharkhand झारखंडियों के लिए क्यों नहीं हो सकता है?
हम 100% विद्यार्थियों के साथ सहमत है कि जब Jharkhand Bihar बिहारियों के लिए है तो Jharkhand झारखंडियों के लिए क्यों नहीं, और इसी के लिए 1932 भी हम लोगों ने ये करने का काम किया था। आ, मुझे इस चीज़ से भी बहुत अचंभित हुआ लगा कि जब, आ, 1932 हम लोगों ने पारित कराया तब भी लोग मतलब इससे समझ पाए नहीं पाए, मगर जब गवर्नर हाउस से ये कैंसिल होके आया तो उस दिन भी हमारी ही सरकार के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे लोग, गवर्नर के खिलाफ या, अ, जिस सरकार का उनको समर्थन है उनके खिलाफ लोगों ने आवाज़ नहीं उठाया, हमारे ही सरकार के खिलाफ लोगों ने आवाज़ उठाया था उस समय भी। तो इन सभी चीज़ों को समझना है कि किस, कौन सरकार किसके लिए काम कर रही है, किस जनभावना को आगे रख के काम कर रही है। अ,
इससे पहले मुख्यमंत्री hemant soren का एक ऑडियो तेजी से वायरल हो रहा था, आपने सुना होगा कि उसमें मुख्यमंत्री hemant soren Jharkhand के अभ्यर्थियों से सुझाव मांग रहे थे, लेकिन 2016 से पहले की नीति जब वो जिक्र किए उसके बाद ही Jharkhand में बवाल होना शुरू हो गया। अभ्यर्थियों का कहना है कि 2016 से पहले की अगर नीति सरकार बहाल करेगी तो हम लोग इसी तरीके से अपनी आवाज़ को उठाएँगे, क्योंकि 2016 से पहले 50-50 था, ईडब्ल्यूएस के बाद वो 60-40 हो गया। तो अभ्यर्थियों का कहना है कि Jharkhand में ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी क्यों नहीं भाग ले सकते हैं, क्यों बाहरियों को सरकार इतना तवज्जो दे रही है, क्यों आखिर ऐसा क्या है रीज़न?
नहीं, मैंने जिस तरह से कहा, देखिए नीति तो यहाँ पे कभी स्पष्ट रूप से बना ही, सरकार बना ही नहीं पाई, चाहे वो पूर्ववर्ती सरकार हो, अभी भी सरकार जो बनाने की कोशिश की उसको एक तरीके से या तो कभी कोर्ट में चैलेंज किया गया, गवर्नर से वापस कर दिया गया, ये सब चीज़ होते ही रह रहा है। मगर इस कारण से जो नियुक्ति है वो रुका ना रहे, ये हमारा सरकार का प्रयास है। ऐसे आसान हो सकता था कि कह दे कि हम niyojanniti पे ही डाल देते थे कि नहीं वो स्पष्ट नहीं है, स्थानीय नीति स्पष्ट नहीं है तो अभी हम लोग रिक्रूटमेंट नहीं करेंगे। मगर जो पिछले तीन साल से जो कोरोना काल के वजह से नियुक्ति नहीं हो पाया, हम चाहते थे कि जो जो भी समय सरकार के पास बचे हैं, बचा हुआ है, उसमें कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नियुक्ति दिया जाए। और रही बात कि साठ चालीस साठ चालीस जो है, देखिए साठ तो यहाँ के लोगों के लिए रिजर्व्ड ही है, साथ साथ मुझे लगता है कि हमारे Jharkhand के बच्चे इतने ब्रिलियंट हैं कि वो फोर्टी परसेंट भी क्लियर कर सकते हैं।
सरकार एक और दावा कर रही थी कि Jharkhand में जितना भी विज्ञापन आएगा उसमें Jharkhand के अभ्यर्थी शामिल हो सकते हैं, लेकिन इस बीच लैब असिस्टेंट का विज्ञापन जारी होता है, पीजीटी का विज्ञापन जारी होता है, उसमें ओपन फॉर ऑल रहता है, यानी कि भारत के नागरिक शामिल हो सकते हैं। तो अभ्यर्थी कह रहे हैं कि सरकार एक और दावा कर रही है और दूसरी ओर इस तरीके का विज्ञापन जारी हो रहा है। जेएसएससी की ओर से भी दस परीक्षाओं का कैलेंडर जारी किया गया है, तो क्या इसमें भी ओपन फॉर ऑल रहने वाला है या फिर नहीं?
नहीं, भारतीय नागरिक एक चीज़ है, मगर आप उसमें आगे भी उस विज्ञापन को पढ़ेंगे तो बहुत सारी चीज़ें, चाहे चाहे जैसे Jharkhand का ज्ञान हो, भाषा हो, अनेक चीज़ों को एक मापदंड बना के वहाँ पे रखा गया है। एक चीट शीट के तरह इसको प्रिपेयर किया गया है इस विज्ञापन को, ताकि अधिक से अधिक Jharkhand के लोगों को या जिनको Jharkhand का ज्ञान है, चाहे भाषा, संस्कृति या सामान्य ज्ञान हो, उनको लेते हुए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रिक्रूटमेंट दिया जाए।
मतलब इस बार Jharkhand के अभ्यर्थी ज़्यादा शामिल हो सकते हैं। अभ्यर्थियों का कहना नाइन्टी और टेन का रेशियो हो सकता है क्या? क्या सरकार इसको लेकर कोई पहल करने वाली है?
ये तो सर अभी मुख्यमंत्री जी अच्छे से बता पाएंगे क्योंकि इस पे कोई डिस्कशन नहीं हुआ है, मगर जो विज्ञापन को मैंने जो पढ़ा है उसमें क्लियरली कई सारे मापदंड है, जैसे कि मैंने कहा भाषा को लेके मापदंड है, Jharkhand का ज्ञान को लेके काफ़ी सारा है, ये सारी चीज़ों को देखते हुए इस विज्ञापन को जारी किया गया है। तो केवल भारतीय नागरिक को ही ना स्ट्रेस किया जाए, जो अन्य मापदंड पैरामीटर्स भी रखे गए हैं उनको भी देखा जाए।
चलिए एक आखिरी सवाल, आपने भी बोला भाषा, अभ्यर्थियों का कहना है कि क्या एक ऐसा पेपर हो सकता है, आप बाहरियों को एंट्री दे रहे हैं तो ठीक है, लेकिन एक ऐसा पेपर रखिए जिसमें Jharkhand की रीति रिवाज के बारे में पता चले, ताकि जो बाहरी यहाँ पर एंट्री करे उनको Jharkhand के बारे में नॉलेज हो।
आपके चैनल से मैं के माध्यम से मैं बताना चाहूँगी लोगों को कि मैंने भी सरकार को अपने तरफ से एक प्रपोजल बना के फाइव सिक्स पॉइंट्स का दिया है कि किस तरह से हम अधिक से अधिक लोगों को संवैधानिक रूप से इन विज्ञापन द्वारा हम लोग लोगों को यहाँ पे नियुक्त कर सकते हैं, झारखंडियों को। उसमें से ये एक भाषा का भी एक पेपर है जिसमें अधिक मार्क्स जो है, जो जनरल नॉलेज है उसमें भाषा में अधिक से अधिक मार्क्स भाषा को दिया जाए, वेटेज भाषा को दिया जाए।
जाहिर सी बात है कि राज्य बने 22 साल से भी अधिक हो गए हैं, लेकिन राज्य में ना ही niyojanniti स्पष्ट है, ना ही स्थानीय नीति स्पष्ट है, जिसको लेकर आए दिन Jharkhand के अभ्यर्थी अपनी आवाज़ को उठाते हैं। इस बीच 60-40 का भी मामला जो है वो प्रकाश में आया, जिसको लेकर Jharkhand के अभ्यर्थियों का कहना है कि 60-40 niyojanniti अगर Jharkhand में लागू होगी तो Jharkhand के अभ्यर्थी बवाल करेंगे। इसी मसले पर इस वक्त हमारे साथ मौजूद थी shilpi neha तिर्की, जिन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि सरकार प्रतिबद्ध है, तमाम चीज़ों को यहाँ पर देख रही है और जो भाषा का बैरियर अभ्यर्थियों की ओर से कहा जा रहा है उसको लेकर भी विचार विमर्श किया जा रहा है। सरकार आने वाले समय में चीज़ें स्पष्ट करेगी और Jharkhand के अभ्यर्थियों को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर नियुक्ति मिलेगी। फिलहाल देखते रहिए news 22SCOPE।